आजकल शहर के हर गली गली में आपको झोला छाप क्लिनिक देखने को मिल जाएगा। अक्सर लोग छोटी मोटी बीमारी जैसे जुकाम, खांसी या हल्के बुखार पर पास के ही क्लिनिक पर अपना इलाज करा लेते हैं, बिना जाने कि उसकी डिग्री क्या है। और इन्हीं कारणों से ये लोग इन फर्जी झोला छाप डॉक्टरों के हत्थे चढ़ जाते हैं। कुछ ऐसा ही घटना छत्तीसगढ़ से सामने आया है, जहां छत्तीसगढ़ में सर्दी, खांसी और बुखार का झोला छाप डॉक्टर से इलाज करा रही एक महिला की गुरुवार रात मौत हो गई। बताया जा रहा है कि इंजेक्शन लगाने के बाद महिला को खून की उल्टी हुई, जिसके बाद गंभीर स्थिति में महिला को रतनपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में लाया गया, जहां इलाज के दौरान महिला ने दम तोड़ दिया। घटना रतनपुर थाना क्षेत्र के कलमीटर गांव की है। घटना के बाद से झोलाछाप डॉक्टर सत्यजीत गोलदार क्लिनिक बंद कर फरार है। वहीं पुलिस मामले की जांच कर रही है। जानकारी के अनुसार रतनपुर थाना क्षेत्र के कलमिटार गांव में सत्यजीत गोलदार यस मेडिकल स्टोर का संचालन करता था और मेडिकल स्टोर की आड़ में ही उसने बगल में एक क्लिनिक भी खोला था, जहां ग्रामीणों का वो इलाज करता था। झोला छाप डॉक्टर सत्यजीत गोलदार के पास गुरुवार रात गांव की एक महिला रेखा बेरवार, जिसकी उम्र 35 वर्ष है, इलाज के लिए पहुंची। परिजन के अनुसार उक्त महिला को मेडिकल संचालन दो इंजेक्शन लगाता है, जिसके बाद से महिला की स्थिति लगातार बिगड़ती चली जाती है, सांस फूलने लगती है। इसके बाद महिला के परिजन उसे रतनपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लेकर पहुंचते हैं। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में डॉक्टरी परीक्षण के बाद महिला को मृत घोषित कर दिया जाता है। वहीं शिकायत पर शुक्रवार को पुलिस क्लिनिक पर पहुंची और मेडिकल स्टोर व क्लिनिक दोनों को बंद किया, तो देखा गया कि आरोपी वहां से फरार है।